Hello friend, my name is Basant Baret. I am an academic head in the JIFSA and welcome to our YouTube channel. Friend, आज हम बात करने वाले हैं आर्ट्स, Commerce और Science के बाद अगर आप ट्वेल्थ Art, Commerce और Science अगर आपने कंप्लीट किया हुआ है और आगे अपने एक अच्छे फ्यूचर के लिए अगर आप आगे की पढ़ाई को अगर आप बेहतर बनाना चाह रहे हैं और आप ये प्लानिंग कर रहे हैं कि किस तरीके की पढ़ाई हमें करनी चाहिए आफ्टर आर्ट्स, Commerce या Science के बाद, तो आज के ये वीडियो पे हम आपको ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप स्किप बिल्कुल मत करिएगा, एंड तक देखिएगा, जहां पर हम आपके एक अच्छे फ्यूचर के लिए एक आपको ऐसे जॉब ओरिएंटेड कोर्स के बारे में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए लेट न करते हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी हम लोग आफ्टर ट्वेल्थ के बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास सबसे बड़ा जो चैलेंजिंग रोल होता है कि एक अच्छे एजुकेशन प्लस एक ऐसा डिपार्टमेंट या ऐसा कोर्स जिसको करने के बाद एक अच्छे जॉब और वेल सेटल्ड जॉब, एक हाई सैलरी के साथ एक वाइट कॉलर जॉब को हम कैसे अचीव करें, ये हमारे सामने सबसे बड़ा चैलेंजिंग आता है, स्पेशली जब हम ट्वेल्थ पास आउट हो जाते हैं। सो फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही कोर्स के बारे में जिसका नाम है इंडस्ट्रियल फायर एंड सेफ्टी। जी हाँ फ्रेंड, आज हम बात करेंगे कि आफ्टर ट्वेल्थ के बाद अगर आपने आर्ट्स से, Commerce से या Science से अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया हुआ है तो आप इंडस्ट्रियल सेफ्टी के क्षेत्र में आप एक अच्छा कैरियर बना सकते हैं। फ्रेंड, जिस तरीके से आज इंडस्ट्रियलाइजेशन ग्रोथ कर रहा है, कहीं ना कहीं वहाँ पर गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में वहाँ पर as per the factory act 1948 एक पर्सन है जिसको वहाँ पर अपॉइंट की जाती है, that is a safety officer. जी हाँ फ्रेंड, हम उसी safety officer के बारे में बात कर रहे हैं जिसका अपॉइंटमेंट होता है हमारे इंडस्ट्री के जितने भी वर्कर्स, एम्प्लॉय, हमारे जो भी डिग्निटरी होते हैं उनके सेफ्टी के लिए। तो उस सेफ्टी पर्सन की जो अपॉइंटमेंट होती है उसके लिए जो एक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होती है, उसके लिए आपको किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट से आपको सेफ्टी का कोर्स करना अनिवार्य हो जाता है। ऐसे में आज हम बात कर रहे हैं उसी कोर्स के बारे में। जिस तरीके से उद्योगों पे दुर्घटनाएं बढ़ रही है, ऐसे में आपको सेफ्टी की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। अब बात यहाँ पर आती है फ्रेंड कि सेफ्टी की जानकारी और उसकी पढ़ाई हम कैसे करें। तो सबसे पहले आप इंटरनेट में जाके ये सर्च कर सकते हैं कि इंडस्ट्रियल सेफ्टी के क्षेत्र में कौन-कौन से इंस्टीट्यूट है जो ये कोर्स प्रोवाइड कराती है, या फिर कह सकते हैं इंडस्ट्रियल सेफ्टी को लेके जो प्रैक्टिकल Training की जो हमारी सबसे बड़ी जो एक इम्पोर्टेंस है वो है हमारा प्रैक्टिकल, कि कैसे एक इंडस्ट्री में हम लोगों की जान बचा सकते हैं, कैसे सेफ्टी बेल्ट का यूज़ किया जा सकता है, कैसे चोट लगने से लोगों को बचाई जा सकती है।
इस तरीके की सारी जानकारी के लिए आपको ये कोर्स करना अनिवार्य होता है। ऐस इस कोर्स के लिए आप किसी भी इंस्टीट्यूट के पास जाके आप ये कोर्स की पूरी जानकारी लेके आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Saint Joseph International Fire Safety Academy, जो आज भारत सरकार के मान्यता प्राप्त कोर्स का संचालित करती है, जहाँ पर one month, three month, six month और वन ईयर के कोर्सेज को यहाँ पर संचालित की जाती है, जिसके लिए आपका minimum of minimum tenth and twelfth pass out होना अनिवार्य होता है। और जहाँ पर आप सेफ्टी से रिलेटेड पूरी जानकारी कोर्स के दौरान आप ले सकते हैं। फ्रेंड, यहाँ पर यह जानना बहुत ज़रूरी है कि सिर्फ सेफ्टी की जानकारी हमारे लिए ही महत्वपूर्ण नहीं रखती है, बल्कि सेफ्टी के साथ साथ हमारे एक वेल सेटल्ड जॉब के लिए कम्युनिकेशन इंग्लिश में होना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ऐसे में JIFSA आपको सेफ्टी की जानकारी तो देती ही है पूरे अपने एकेडमिक सेशन में, इसके साथ साथ व्यक्तित्व विकास के लिए आपके बॉडी लैंग्वेज, आपके वेल कम्युनिकेशन के लिए इंग्लिश की क्लासेस। जहाँ तक आज के समय की मैं बात करूँ फ्रेंड, हमारे मैक्सिमम जो वर्क होते हैं वो कंप्यूटराइज्ड होते हैं। ऐसे में JIFSA आपको फायर सेफ्टी के साथ साथ पीडी क्लास के साथ साथ इंग्लिश क्लास के साथ आपको आईटी की क्लास भी देती है, जहां पर आप बेसिक लेवल में कंप्यूटर का भी नॉलेज लेते हैं और जहां पर प्रेजेंटेशन बनाना और भी आपके वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट होते हैं, उन सभी जगहों पर आप अपने आप को भी परफेक्ट अटेंड कर सकते हैं। तो इस तरीके की सारी जानकारी आपको मिलती है JIFSA के माध्यम से। JIFSA में आज एट प्रेजेंट मार्केट की जो सिनारियो है, जहां पर इंडस्ट्रियल सेफ्टी को लेके जितने भी हमारे लेटेस्ट इक्विपमेंट्स हैं उनके साथ आपको Training देने की सुविधा दी जाती है। इन शॉर्ट अगर आपको मैं बताऊं तो JIFSA एक ऐसा संस्थान है जहां पर आपको मोर देन टेन एकड़ में फैला हुआ प्रैक्टिकल सेटअप मिलेगा, जहां पर आप इंडस्ट्रियल फायर एंड सेफ्टी से रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल है वो आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन मिलते हैं। साथ ही साथ आपको साढ़े तीन हजार से ज़्यादा उपकरणों के साथ प्रैक्टिकल करने की सुविधा मिलती है, जहां पर आप कन्फाइंड स्पेस जैसे Training को आप करके देख सकते हैं, वर्क एट हाइट की Training को आप करके देख सकते हैं कि किस तरीके से ऊंचाई पर चढ़ने के दौरान जो हमारे सेफ्टी बेल्ट होते हैं, हमारे ग्रिप डिसेंडर होते हैं, उनकी कैसे यूज़ किए जाते हैं और एक सेफ्टी ऑफिसर के लिए वहाँ पर क्या चैलेंजिंग रोल होते हैं, वो सारी जानकारी आपको प्रैक्टिकल के माध्यम से बताई जाती है। JIFSA अपने पूरे वन ईयर के एकेडमिक सेशन में आपको तीन सौ घंटे की प्रैक्टिकल Training की सुविधा देती है, जिसमें आप अपने आप को एक परफेक्ट लेवल पे सेफ्टी ऑफिसर के रूप में आप तैयार करते हैं। यकीनन जब आप इस कोर्स को करके किसी भी इंडस्ट्री में जाते हैं तो आप एक वेल सेफ्टी ऑफिसर के रूप में आप पदस्थ होते हैं, जहां पर आपकी सैलरी टाइम टू टाइम आपके नॉलेज, आपके क्वालिफिकेशन के हिसाब से वो बढ़ती जाती है। तो ऐसे में आपको ये कोर्स करना आज के समय में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
और मैं आपको बताऊं फ्रेंड, JIFSA जो आपको पढ़ाई के अलावा आपको समय-समय पर मॉक सेशन, आपका इंडस्ट्रियल विजिट, आपका गेस्ट लेक्चर, इन सभी सुविधाओं की भी आपको अलग से सुविधाएं देती है। एक खास बात फ्रेंड कि हर एक व्यक्ति का अपना एक सपना होता है कि एक पढ़ाई करने के बाद एक अच्छे नौकरी में जाके हम जॉब करें। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि JIFSA जिसका अपना खुद का प्लेसमेंट डिपार्टमेंट है, जहाँ पर आपको एक अच्छे नौकरी के लिए तैयार करना ये JIFSA की जिम्मेदारी होती है और आपको एक अच्छे प्लेटफॉर्म तक पहुँचाना, इंटरव्यू में पहुँचाना, ये सारी जिम्मेदारियाँ भी आपको JIFSA के माध्यम से ये सुविधाएं दी जाती है। JIFSA का अपना खुद का जॉब पोर्टल है, वर्क फॉर जॉब, आप वहाँ पर जाके भी सर्च कर सकते हैं कि किस तरीके के नौकरी, किस तरीके के जॉब आपको यहाँ पर मिलते हैं। सो फ्रेंड, ये सारी जानकारी अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे एक बार वेबसाइट पे जाके विजिट भी कर सकते हैं, जिससे आप अपने एक कैरियर को बेहतर बना सकते हैं और एक वाइट कॉलर जॉब में आप कहीं पे भी जाके नौकरी कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इस वीडियो पे आज के लिए इतना ही और हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, जहां पर हम आपको बताएंगे कि और किस तरीके से आप अपने बेहतर कैरियर को बना सकते हैं JIFSA के साथ। So friend, thanks to watching this video and again join JIFSA.